पिकनिक मनाने गए तीन लड़के नर्मदा नदी का जलस्तर अचानक बढ़ने की वज़े से फस गए तीनों लड़कों ने कार की छट पर चड़कर किसी तरह अपनी जान बचाई इसके बाद लड़कों को बचाने के लिए प्रिशासन की ओर से रेस्ट्यू आपरेशन कर तीनों को सुरक्षित बचाया गया तो इस तस्वीरे ज़रा देखें किस तरीके से इस बार के पानी में तीन लड़के जो है वो यहाँ फस गए जिसके बाद हाला कि उन्हें वहाँ से निकाला जा सका तीन लड़के नर्मदा नदी का जलस्तर अचानक बढ़ने की वज़े से फसे तीनों लड़कों ने कार की छट पर चरकर किसी तरह अपनी जान बचाई इसके बाद लड़कों को बचाने के लिए प्रशासन की उससे रेस्क्यू ऑपरेशन किया गया और तीनों को सुरक्षित बचाया जा सका यानि किस तरीके से जलस्तर जो है वो बढ़ रहा है बारिश हो रही है कई नदिया जो है वो उफान पर है जिसके कारण जलस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है और इसी जलस्तर बढ़ने की वज़े से तीन लड़के जो है इस पानी के पीछ में पज़ गए हाला कि उन्होंने कार की छट पर बैठ कर अपनी जान बचाई तब तक प्रशासन के लोग रेस्क्यू टी में वहां बहुत चुकी थी और उन्हें रस्ती की मदद से धीरे-धीरे सुरक्षित किनारों तक लाया किया अब ज़रा गारी के हाल देखिए कि तरीके से एक गारी आधी पानी में डूबी नजर आ रही है मद्रप्रदेश के तीस से जादा जिले है लेकिन इस वक्त में राइसन में खड़ा हूँ और आप देखिए रीचन नदी है और यह पुल जो बना हुआ था ऐसी साल पुल बना हुआ था लेकिन इतना पानी गिरा है बताया गया है कि तकरीबन पाच इंची से जादा बारिश बीते 24 घंटे में राइसेन दिले में हुई और देखी पूरा पुल तूट गया और यहां पर पीड़ लूडी की तरफ से पकाइदा यह सारे जो आए हुए और देखी पुल भरने का काम चल रहा है जो पुल तूट उसके बाद यहां पर बहुत देर तक घंटों तक लोग रुके रहे पूरी सड़क रुकी रही भोपाज से राइसेन की अब इस पुल को भरने का काम चल रहा है क्योंकि पूरी तरह से बैट चुका है तो यहां पर यहां पर देखिए आप यह देखिए मैं देखाता हूँ आपको रीचन नदी पर किस तरह यह पुल जो है तूटा हुआ है और पूरा इस पुल बैट गया और इसको भरने के लिए यहां पर तुरंत भुपाल से फीड़ डूटी हुआ कि तब इस पुल को भरने का काम किया गया क्योंकि बड़ी तादाद में भुपाल से राइसेन के जो रास्ता है अच्छा खासा रास्ता कलता है और बड़ी तादाद में आप जो लोग होते हैं राइसेन भुपाल के वीचाना जाना होता है तो रीचन नदी पर जो पुल है वो टूट गया है च्छतिल रस्त हो गया है और जिसको रिपेयर करने का काम यहां पर मेरे साम से दो गलटे चाम लहां नियु हाई में मना हुआ है अभी इस आलू हाइवे इसी साल पहली बार में घंक रख पूल टूट गया देखिया पहली बार में फोट गया अभी कुछी दिन हुए स्टार्ट है इस वहाई वे को यहां पर यह रोड है मैं सामने आपको देखाऊंगा यह रोड है जो बकाइदा रुकी हुई थी और अभी अभी इसमें कुछ गाड़िया चोटी जो हलकी गाड़िया वो निकाले गई थी हलकी अभी भी जो भारी वहान है उनको यहां पर निकलने की इजाज़त नहीं दी जा रही है क्योंकि जो पुल है वो थोड़ा सा श्रतिकर्स हो गया और उसे सुधारने का काम चल रहा है देखी काम पकाइदा आगे जारी है यहां पर आनन फानन में सारा काम किया गया और यह रेलिंग देखी यहां पर बता रहे हैं कि यह पुल को पुल के पास जो रेलिंग लगी हुई थी वो पूरी तरह से बह गई है यानि जो रायसें में पाच इंच से जादा बीटेश शुक्रिया मनुष तमाम जानकारी के लिए जिस तरीकी की बात आप मद्धिप्रदेश क के सुति हम तक पहुचा रहे हैं वहीं जैन के अगर बात करें तो जैन में जो मंदिर है आप पानी का इसतर ऐसा पहुचा है कि आप देखिए जरा कि मंदिर आधे से ज्यादा वहां पर डूप चुके हैं यह भी तस्वीर जो है यह बया करती है कि मंद्धप्रदेश में गुतनों तक पानी भर चुका है और कई मकान जो है वो आदे से ज्यादा डूप चुके हैं दुकानों में लोगों के पानी भूच चुका है और ऐसे में जरा आप तस्वीरों से देखेंगे तो अंदाजा लगाएंगे कि लोग अभी भी छाता च्छत्री लेकर गूमते न करने वाला है लेकिन इस बीच ये तस्वीर जरा आप देखिए मंदिर दरसल ये मंदिर था मंदिर जो है वो आधे से ज्यादा पानी की भेट चट चुका है पानी में डूप चुका है उजयन की ये तस्वीरे हैं यहां मंदिर बहुत बहुत मंदिर है उजयन में उसे और ये जादातर मंदर जो है वो भी अब पानी में डूपते नजर आ रहे हैं, मकान डूपते नजर आ रहे हैं, घर डूपते नजर आ रहे हैं और इन सब के बीच कई जगहों पर लोग यहां पर फसे हुए हैं, सुरक्षित ठिकानों की तलाश वो जरूर कर रहे हैं, लेकिन उन